नमस्का जुहार संगवारी मन बहुत दिन बाद आज मैं यूटूबर वीडियो बनावा थो तो मैं देखा था तुमनला एक गाउं ला यह देख सका था पूरा कोरा कोरा अभी नमंबर के महिना चला थे और हमन हन अभी जश्पूर के मनोरा शेत्र के घागरा नाम के गाउं क एक छोटे से और गाउं है अंदर में टोंगो नाम के तो गाउं में हमना आये हैं अभी कुछ दिन बार विजिट करे बार तो देख सका था गाउं हां कतना सुन्दर दिखा थे अभी सुबा के लगभाग पौने आठ होए वाला है तो पौने आठ भी नहीं हुई सभी चायओर है चोटी वाला चायओर लकाबbuds मोंनी चाना हूं कुछ बूला तो देख सका था यह है घॉनके गाउं के तो मोला एक घर लाधे दिखाना अभी तो एक घर के सुन्दर्था मोला दिखाना है आज तुमन ला तो देख सका था खपरा वाला घर घर है और मैं देखा- बरकार के घर बहुत ही सुन्दर है गर चोटे दीखा चलेगी के रूम मन ला अंदर लाव में थोड़ सा देखाएके प्रयास कर हूं तो आप मन जरूर दिखा तरही है तो ये है घर के दर्वाजा अंगना है और बंद करे के तरीका है आयदा इस्ट को निए प्रकार से लगाए ये लग इसे करके जब लगता है गिर बंडब प्रकार को नी अगना के वह अगना के लाग्या नहीं है में अंदर इंटर करा थां, तो एकर बाद में मैं देखाना चाह थां एक अंगना ला, तो यह है घर का अंगन और खपर वाला घर है, तो बहुत ही सुन्दर नजारा ये घर के सुन्दार्ता जो ग्रामिर शेत्र में है, ओमनबर है और बाहर रहया मनबर भी है कह सकतन कहें कि यह जो सुन्दर्ता है सब अलग-अलग शेत्र में वराइटी अलग-अलग हो जाते घर्मन के सजावट के सुन्दर्ता के बनावट के तो यह आंगन में यह भी लगी से पौधा फूल पौधा है और इधर कुछ समान कुछ तकता जीसे है ताकि समान मनला रख सकें और वकर बाद में अगला देखाना चाहत हो एक खटिया है खटिया में भाजी सुखाईन है वैसे यह भाजी लगा वोलते हैं तुम अन जानतों है यह लाच आयना भाजी या धढड़ भाजी जो भी पोलते हैं में तो पहला और दूसरा ये वले ये में दर्वाजा है एक अर अदर में इधर अंदर जाथ न्य वला किचन है मतलब रसोई घर अंदर में एक रूम इधर रूम और एक अवर अधर रूम है और ये है आईना तो यह है गाउं के एक मकान के खपर वाला मकान के सुंदर्ता और एक रांगान में बिभिन प्रकार के पेड़ पौधा जेकर सुंदर्ता बहुत लगाईन है तो जे मन घर के सुंदर्ता ला और निखार देते हैं और बहुत ही आउश्रदिय पौधा भी यहां लगाईन थे हैं मन एला ब्राम्ही बोलते हैं या फिर बेंग्चा भाजी बोलते हैं के मन और यह तो गुलाब के फूल लगाईन है अवेकर नाम तो मैं नहीं जाना थों और भी इधर का है जी मुनगा है कि का है हैं और उधर नीबू के पौधा है टूल्सी है और भी विभिन प्रकार के है और साथ में लकडी भी रखिन है ताकि आगी बार लें इपस्तित है इधा तो वैसे टीवी बर ये सिग्नल वाला खुंटा लगईन है छत्री लगईन साथ में बगल में शौचाले है और पानी के विवस्था बर उधर नल लगी से उमें से पानी आथे तो ये प्रकार के घर है और बहुत ही सुन्दरता के एक कैसा कथन जो पक्का मकान हो थे उमन से कहीं न कहीं बहतार और सुन्दर एक कच्चा मकान हलक थे और जैसे कि हम जाना थे आज कल सब मिट्टी के घरल तोड के उकर उपर में पक्का मकान बना थे और समझ थे कि मिट्टी के घर से मतलब पक्का मकान बहतर है लेकिन हमन पूर्खा मन से द मिट्टी के घर में है यह थे तो मोगला मिट्टी के घर हे जादा भात है कि पकका के सिमेंटट्र चछत वाला मकान है तो थीक है बस आज बर इतना ही ज्ञादा तो नहीं बुलना चाहा थो काई कि एक घर है मोगला बहुत मोहित कर्दाई से यहां के जो रहे में जो अलग प्रकार के जो सुख है आनंद है तो ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद आप मन के सभो संगवारी मन के जश्पूर छेत्र में इह आए हो तो हैं के भाशा भी कुछ-कुछ प्रयासकर्थ हो शीक लो जीसे की सब्जीला कावल से कावल देदी सब् तियन अच्छा मैं तो बस एंदरा आमकी मोखोय जानत रहें तो मैं सुचे कि आमकी मतलब सब्जी हो थो ही मोखोय मतलब तो खाना होते का हां मोखोय या फिर मोखदन इसे को बोलते ना एक लेना हो सिखे हूं मैं एन सरगुजा तिर बर्च की रहें ठीक बोले न दीदी बस मतलब कि मैं सरगुजा ले आये हो इतना बोलत हो ठीक है संग्वारी मन आप सब मन के धन्यवाद जोहार